नमस्कार, आप देख रहे हैं News Nation का डिजिटल प्लेटफॉर्म। मैं आपके साथ अंकिता। भारत में चल रहे वनडे वर्ल्ड कप 2023 के बीच मेटा और ICC ने फैंस को खुश होने का एक और मौका दे दिया। अब यूजर्स फेसबुक, इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप या थ्रेड्स पर भी वर्ल्ड कप मैचों से जुड़े बिहाइंड द सीन्स कवरेज देख पाएंगे। खबरों की मानें तो उसके लिए मेटा ने इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल यानी कि ICC के साथ पार्टनरशिप की है। मेटा के लिए 500 से ज्यादा क्रिएटर्स कवरेज करेंगे, जिन्हें सुपर 50 नाम दिया गया है। ग्रुप मैच के पहले और बाद में फील्ड का एक्सेस कमेंटेटर और एम्बेसडर्स से बातचीत कर पाएंगे। खबरों की मानें तो ये ICC टूर्नामेंट के लिए सबसे बड़ी क्रिएटर कैंपेन मेटा के द्वारा किया गया है और इसमें भारत के विभिन्न शहरों के क्रिएटर्स शामिल रहेंगे ताकि मैच के हर पल को उनके द्वारा कवर किया जा सके और वो अपनी भाषा में इसे शेयर कर सके। ये ICC टूर्नामेंट के लिए मेटा का बड़ा कदम है। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो सुपर 50 के साथ कई और क्रिएटर्स भी होंगे जो मैचों को देखने के बाद अपने दर्शकों के साथ अपने अनुभवों को साझा करेंगे और इन्होंने अपनी कवरेज को reels, WhatsApp channel, Instagram broadcast channel और थ्रेड्स पर शेयर करने का भी इरादा किया गया है। आपको बता दें कि क्रिकेट वर्ल्ड कप में ICC का global broadcast partner Disney Star है। वर्ल्ड कप के सभी 38 मैचों का लाइव प्रसारण करेगा। भारत में Star Sports पर आप हर मैच लाइव देख सकते हैं। डिज्नी प्लस Hotstar पर मैच की फ्री लाइव स्ट्रीमिंग हो रही है। इस टूर्नामेंट से डिज्नी स्टार को 4000 करोड़ रुपए कमाने की उम्मीद है। इसके अलावा News Nation पर भी आपको पल पल के सारी अपडेट्स मिलती रहेंगी। आपको बता दें कि भारतीय team one day world cup 2023 में अपने अभियान की शुरुआत 5 बार की चैंपियन Australia के खिलाफ करेगी। भारत और Australia के बीच पहला मैच चेन्नई के एमए चिदम्बरम स्टेडियम में खेला जाएगा। ये मैच भारतीय समय के मुताबिक दोपहर 2 बजे से खेला जाएगा। भारत समेत सभी टीमें लीग स्टेज में 9 मैच खेलेंगी। दोनों टीमें वनडे वर्ल्ड कप में अभी तक 12 बार भिड़ चुकी हैं, जहां Australia ने 8 मैचों में बाजी मारी है, जबकि 4 मुकाबलों में Team India विजयी रही है। आपको बता दें कि भारत में गुरुवार से क्रिकेट वर्ल्ड कप की शुरुआत हो चुकी है। इनमें से दुनिया भर की 10 टीमों ने हिस्सा लिया है। 46 दिन तक चलने वाले इस टूर्नामेंट में 45 लीग मैच खेले जाएंगे। इसके बाद 2 सेमीफाइनल और 19 नवंबर को फाइनल मुकाबला होगा। भारतीय टीम 8 अक्टूबर से Australia के खिलाफ वर्ल्ड कप 2023 जर्नी की शुरुआत करेगी। तो इस वीडियो को लेकर क्या है आपकी राय, कमेंट बॉक्स पर जरूर बताएं। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर करना ना भूलें। अगर आप ये वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ Facebook या फिर इंस्टाग्राम पर ये वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को फॉलो जरूर कर लें ताकि एक भी खबर मिस ना होने पाए।